तो पुरपटी निम्लाइन कभ है पुरपटी निम्लाइन सब्सक्राइफ चेए बीच में अज़ा बच्छों मैंनस शूंट और वेजह इनओ डेगात माइनस अख्षोटा ऑर एंसे बढ़ा हो जाए जाएगा सवाल कुछ और करेंगे इस पर लिखेंगे का बच्छे साल विश्रे क्लास में कुश्चिन किये थे 2 x plus 1 k mod का whole square minus x plus 1 का mod equal to 3 इक इस तरह से को क्या करते हैं बच्छों इसमें कुछ चीज रिपीट कर रहा है क्या रिपीट कर रहा है मौड x plus 1 repeat कर रहा है तो यहां पर मौड x plus 1 को कुछ माल लेंगे मौड x plus 1 को कुछ माल लेंगे क्या माल लें ती माल लें तो यह हो जाएगा 2t square minus t minus 3 equal to 0 हो जाएगा कितना है बच्छे यह जाएगा 2t square कितना करें माइनस 3t plus 2t minus 3 equal to 0 कि कर रहा है देख लिएगा तो यहां से आजाएगा कितना कितना आजाएगा तो टी माइनस 3 और प्लस 1 को माल लेंगे तो टी माइनस 3 equal to 0 यहां से टी का वैलू आजाएगा माइनस 1 टी का वैलू आजाएगा माइनस 1 और 3 by 2 अब ती इसको माने बच्छो उसको return कर देंगे ठांस मजेगा ठीक हम लोग माने है मॉट एक्स प्लस 1 को क्या मॉट एक्स प्लस 1 मॉट एक्स प्लस 1 कभी माइनस 1 होगा हाया ना किसी भी नंबर का मॉट लेंगे कभी नीगेटिव के बराबर आएगा नहीं आएगा इसको क्यों इन्वालिट कर रहा है समझ में रहा है है तो मॉट एक्स प्लस 1 को लेना होगा आपको कितना 3 by 2 और कोटे यूज कीजिए इस तरह से एक्स का वेलू क्या आपको मॉट एक्स इकल टू प्लस-3 बाइटीं यहां से एक्स का वैलू कितना आजयेगा बच्छों एक्स का वैलू आजयेगा ब्लस लेंगे तो 3 by 2 माइनस 1 है ना क्यानी 1 बाइटीं और माइनस लेंगे तो आ जाएगा माइनस 5 बाइटो एक्स इपोल टो माइनस 3 बाइटो माइनस 1 लेंगे तो यह आ जाएगा असान लागा इस तरह से x का वैलू क्या आ जाएगा इसका दो वैलू होगा वन बाइटो और माइनस 5 बाइटू जो जो इसको क्या करेगा जो इसको सैड़ेस्फाइब करेगा धूर टू मौड ईक्स प्लस वन का होल स्कॉर माइनस है ना और यहां पर क्वालिटिक बन गया और यहां से का दो वैलू आया क्यों कर दिया क्यों कि मैंने कि किसको माना है मौड को प्रकुति नेगेटिव नहीं तो निगेटिव नहीं होगा तो यह माइनस वन के बराबर तो कभी हो ही नहीं सकता है इंवालिड इस्टिट्मेंट है यहां से दो ही आया हाफ और माइनस फाइफ वाइट तो आया बच्छों समझ में जब भी यहां पर पॉजीटिव नंबर है तो प्रुपर्टी यूजकरेगे मॉट x equal to A क्या हो जाएगा बच्छों सेसेट यह हैप ऐसे मोट तूट जायगा xполож2 by एक्स-1 equal to more.. पूरा तो मॉट इक्वल्टू बर्याबर है मतलब अंदर वाली चीज या तो zabam या तो माइनस टू होगा या तो माइनस टू होगा अब एक बार टू लेकर के एक्स का वैल्यू कैलकुलेट कीजिए एक बार टू लेकर के एक्स का वैल्यू कैलकुलेट कीजिए एक बार टू लेकर कैलकुलेट करेंगे और एक बार माइनस टू लेकर के कैलकुलेट करेंगे एक बाद 2 लीजिए तो X plus 2 by X minus 1 है ना ये 2 के बड़ावर कर देजिए बच्छो कितना आएगा X plus 2 equal to 2X minus 2 यहां से X का value कितना आजाएगा बच्छो X का value आजाएगा 4 कितना आगया 4 अब X plus 2 by X minus 1 को minus 2 के बड़ावर कर देंगे तो यहां से आजाएगा बेरे बच्छे X plus 2 equal to कितना minus 2X plus 2 यहां से आजाएगा 3X equal to 0 X equal to 0 नंबर किसे मिलेगा answer क्या होगा answer इसमें 2 होगा बच्छो only 0 & 4 curly bracket का मतलब क्या होता है only 0 & 4 इस इंवाल को ऐसे लिख देंगे तो बदल बदल जाएगा इसको ऐसे लिख देंगे तो मतलब बदल जाएगा सबका मतलब अलग अलग होता है only 0 & 4 इस दे राइट आसर है असान लग रहा है कौन से प्रपर्टी उच कर रहे है मौड X equal to A X equal to plus minus X equal to A X equal to plus minus A clear है बच्छो क्लियर है चलिया एक और अच्छा सवाल है करते हैं फिनेक्स प्रपर्टी प्यारते हैं नेक्स्ट इसको सॉल्फ करेंगे बिच्छों फोर माइनस है ना एक्स माइनस वन का मौड फिर पूरे का मौड इकोल टू 3 कुछ ऐसा सब्सक्राइब तो मौड के अंदर मौड हो सकता है इससे डरना नहीं है पहले हम लोग बाहर वाले मौड को तोरने की कोशिश्च करेंगे तो इंदर की चीज हैं मौड के आंदर आंदर के जो चीज माइनस एक्स माइनस वन का मौट निक सके बराबर होगा मौट एक इपल तुक्ष मौटे अंदर बहुता है यह पूरा जो है यहां से यह जाहरा गलत था प्रूंटथ होगा कि एकमोट तो गया एक माईनस मौट एक को टूट गया से लिखेंगे नियुक्त 6-1-1-23 मेरे विच्चे और यहां से लिगेंगे 4-1-1-3 यहां से मॉट-1 कितना रिए 1 और यहां से मॉट-1 कितना रिए 7 7 अब यहां पर फिर से प्रोपर्टी लगाई है mod x equal to a x equal to plus minus a plus minus 1 यहां से x आ जागा बच्चो 1 plus minus 1 यहां 6 का value आ जागा 2 और 0 2 और 0 अब इसको 7 कीजिए तो x minus 1 equal to plus minus 7 plus minus 7 तो x आ जागा मेरे बच्चे plus minus 7 plus 1 यह आ जागा 8 और minus 7 plus 1 minus 6 इसका कितना आंसर होगा बच्चो इसका 4 आंसर होगा जो इसको satisfy करेगा 2 0 8 minus 6 कितना आसान था बच्चे देखकर यहां डर जाते हैं कि कैसे साउट करें simple था mod x equal to a x equal to plus minus mod x equal to a x equal to plus minus a तो यहां तक तो समझ रहे हैं कि ठीक है यह positive होगा तो आब हम लोग पढ़ते हैं property number 10 तो आसा property में आगे बढ़ते हैं इस तरह का सवाल आप हैंडल करने आपको आ रहा होगा है और होमड़ गया है आपको भी बनाना है बच्छों था ना मनेग़े गा प्रोपर्टी 10 तो प्रोपर्टी 10 में कहता है कि यह वालिट तब है इफ ए नीगेटिव तो बहुत असान प्रोपर्टी ए नीगेटिव तो क्या होगा इस ए नीगेटिव है मेरी बच्छे और मैं बूल दूं यहां भी पांच फार्मूला मॉट एक्स इकल टू ए आ जितार ने अ कि मॉटिक्स इस देने मॉट एक्स लेश देन इकल टू ए मॉट एक्स ग्रेटर देने और मॉट एक्स ग्रेटर इकल टू आब इसको रटा नहीं मारना इसको फील करना है बहुत अच्छे समझे अब हम लोग एक निगेटिव ले ले लेते एक्जामपल समझते हैं मैं बोल दू कि मॉड एक्स इक्वल टू माइनस टू यह स्टेट्मेंट क्या है सही है सही है कि गलत है यह स्टेट्मेंट सरासर गलत है कि कोई ऐसा मॉड होगा ही नहीं इसका वैलू माइनस टू होगा कि मैंने पहला ही प्रपर्टी बताया कि मॉड एक्स हमें साथ ग्रेटर इक्वल टू जीरो होता है तो किसी नमबर का मॉड एक के बराबर है मतलब यह कैसा हो जाएगा यह इंपटी सेट हो जाएगा बच्चो एक्स बिलोंग चुट क्या होगा बच्चो फई होगा को ऐसा होगा ही नहीं जिसका मॉड वैल्यू आपका ए निगेटिव होगा और नहीं होगा क्या कोई ऐसा एक्स होगा जिसका माड वैल्यू नीगेटिव से खोटा होगा तो अपर चोटा कहां से फाल्स है जो फाल्स हो जाएगा तो 5 में चला जाएगा में चला जाएगा मॉड एक से छोटा हो ही नहीं सकता है यह स्टेट्मेंट हमेशा के लिए गलत हो जाए उसको चला जाता है नो सॉलूशन में नल सेट में है ना तो यह तीनों का अंसर हो गया फाइल यहां सॉल्व नहीं करना है इसा कोई एक होगा ही नहीं इसका मॉड लेने पर निगेटिव से छोटा आएगा मतलब नो सॉलूशन का केस है तो पढ़ेंगे तो हम लोग देखेंगे कि साइन थीटा क साइन लेने पर पांच आ सकता है स्टेट्मेंट पता ही चल गया कि यह तो हमेशा के लिए गलत है तो ट्रीगों में और भी बात क्लियर होगी मॉड एक्स ग्रेटर दैने कुन बताएगा मॉड एक्स ग्रेटर दैन एक मॉड वैलू यह से बढ़ा है तो मॉड वैल्यू पॉजिटीव होता है और पॉजिटीव नंबर निगेटिव से बड़ा है यह स्टेट्मेंट कभी गलत नहीं हो सकता है और यह स्टेट्मेंट जब कभी गलत नहीं होगा इसका अंसर होगा और यह तीनों केस में चला जाएगा नल सेट में चला जाएगा बहुत ईजी था या तो इसका अंसर 5 होगा 5 होगा या तो इसका अंसर all real value होगा all real value होगा या 5 होगा अब लो से इस पर सवाल कैसे जिसे अभी मैंने question में eliminate किये थे उस तरह से सवाल इस पर आ सकता है है ना solve for x questions पर ऐसे आ सकता है तो इस पर नहीं चलाना है इसे मालक के एक पर दिया हुआ है कि 2x प्लस 3 का मॉड इक्वल टू-5 तो यहां पर आपको direct क्या लिखना है कि कभी ऐसा कोई x होगा ही नहीं जिसका 2x प्लस 3 करके मॉड लेंगे वह माइनस 5 के बरावर होगा ऐसा कोई x होगा है नहीं जिसका answer क्या हो जागा बच्चो एक्स बिलॉंग्स टू हो जाएगा 5 हो जाएगा 3x-2 का मॉड लेस देन माइनस 3 क्या answer होगा इसको solve नहीं करना है solve होगा ही नहीं that answer क्या हो जाएगा 5 हो जाएगा 5x प्लस 1 का मॉड लेस देन इक्वल टू माइनस 4 यह चीज पॉजिटिव पॉजिटिव चीज कभी निगेटिव से छोटा हो ही नहीं सकता है यह स्टेक्मेंट तो सरासर गलत है मतलब यह 5 में चला जाएगा लेकिन 2x प्लस 5 ग्रेटर इक्वल टू माइनस 1 रहेगा तब क्या करेंगे तो इसको solve करने यहां यहां पर फॉर्मूलार कभ लगेगा मॉड एक्स ग्रेटर दैन एक्स दैन माइनस ए और एक्स ग्रेटर दैन के कभ लगेगा जब यह चीज पॉजिटिव होगा यह चीज निगेटिव होगा तो सबको समझ में रहा है रख्टा नहीं चलता है 3x प्लस 1 3x प्लस 1 ग्रेटर दैन माइनस 5 सिर्फ ग्रेटर रहे दोनों केस में और रियल वैलू महीं जाना है इसको तो इस तरह से अभी मैंने क्वेशन किये थे उसमें आपका निगेटिव के बराबर आ गया था देखिए बच्चों अभी एक सवाल में आपका मैंने उसक किया है निगेटिव के बराबर आ गया तो इसको इन्वैलिट कर दिये थे जस्ट अभी इस सवाल में आया था यहां पर देखिए मॉड एक्स मॉड एक्स प्लस 1 माइनस 1 के बराबर आ गया तो यहां पर हमने इसको कर दिया 5 हो जाएगा क्योंकि किसी नमर का मॉड प्रॉटिव के लिए वैलिड है ना और यह पुर्पर्टी याद रखना है तीन में फाइव हो जाता है और दो में और रियल वैलू हो जाता है बतलब इसको सौफ ही नहीं करना है यह हमेसा में सब्सक्राइब लास्ट परटी विच्चो परटी 11 सोफ़िएमे थी परटी 11 क्या कहता है विए कैilles 0 कि में इस एफकोल टो जरू यह जिओ रहे हैं अले प्रॉसिटिव पढ़िए और आप पढ़ रहे हैं जिरो ए जीरो वाले में भी थोड़ा बच्चे को प्रसानी होता है कहां पर गलती होता है उसको समझेंगे समझेंगे अच्छा से यह भी जीरो है घंड देजेगा तो मॉड एक्स इकोल टू जीरो मुझे एक ऐसा ढूंदना है वैल्यू जिसका दूरी जीरो से दूरी जीरो हो कौन होगा जो जीरो पर बैठा हुआ है ओरिजिन जीरो का ही जीरो से दूरी जीरो होगा पतला आप खुद यहीं बैठे है जीरो पर ही बैठे हुए है तो आपका यहां से दूरी जीरो होगा है या ना बच्छो। MOD X less than zero MOD X less than zero क्या अंसर होगा क्या कोई ऐसा X होगा जिसका MOD लेने पर zero से छोटा होगा नहीं हो सकता है मेरे बच्छे क्या अंसर हो जाएगा phi हो जाएगा लेकिन MOD X less than equal to zero मैं आपको President बटाया था बच्छो कि A less than equal to B true तब है या तो a b से छोटा है या a b के बरावर है either a less than b या a equal to b less than able to का मतलब या तो छोटा या तो बरावर यह statement true है कि false है 5 less than equal to 5 क्या 5 5 से छोटा है नहीं क्या 5 5 के बरावर है हाँ तो statement true हो जाएगा दोनों में से कोई एक true हो जाए है statement true हो जाता है less than equal to का मतलब या तो less हो जाए या तो इक्वल्टू हो जाए तो चलिए लेस ले रहे हैं तो problem हो रहा है मौड का वैलू 0 से छोटा नहीं हो सकता है लेकिन क्या मौड का वैलू 0 के बरावर हो सकता है तो हाँ हो सकता है इसका अंसर आएगा एक्स इक्वल्टू जेरो एक्स इक्वल्टू जेरो जेरो यहां पर फाई नहीं होगा बच्चों कर लिजिए यहां पर फाई नहीं होगा जीरो तो हो कि मौड होता है ग्रेटर इक्वल्टू जीरो तो मौड के रिंज में जीरो है जीरो है जीरो होगा जीरो से बढ़ा कुछ फूर्टा नहीं होगा इसका उन्सर ग्रेटर दन जीरो इसका levers क्रेटर देंजीरो कर मौड जीरो से बढ़ा है क्या ALL और या वहां स ச Amazon ऑट रियल वैल्यू और एक्सेट जीरो यह भी गलति होता है वाई एक्सेट जीरो यहां फे नीचे जीरो नहीं लगा हुए तो किसी निम्बर कम 9-0 से बढ़ा लेकिन जीरो के बरावर है लेकिन जीरो के बरावर है सब्सक्राइब नहीं होना चाहिए इसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं मेरे मुच्छे लिए इस सब्सक्राइब चलिए टू एक्स प्लस थ्री का मॉड इक्वल टू जीरो कि आप लोग रहे हैं कि मुझे ऐसा ना है जिसमे टू एक्सा प्लसित ही का मॉड लेने पर कितना आ जाए जिए अब प्रपटी पर है यहां से जाएगा तो इसको सटिस्टाइब करेगा इसको बना देगा इसको इसको सौल नहीं करना है चलाना है क्या होगा इसका आप कोई ऐसा जूंदी नहीं पाईएगा जिसको यहां पुट करें उसका मॉड निकाले और वो जीडो से छोटा आजाए तो फाइगा फॉर एक्स प्लस वन का मॉड लेस दन इकॉल टू जीरो क्या पड़ें जीरो से छोटा नहीं हो सकता है लेकिन बरावर बहुत अच्छे यहां पर फाई लिख देते हैं फाई गलत है माइनस माइनस माइन फॉर पर जीरो होगा बाकी जगा और डिफाइन वह चला जाएगा नो सॉलिशन पर चला जाएगा हमुआ है है चक्च पर होता हैं उसको समझेगा है थ्री एक्स माइनस वन पर डिटर देन जी क्या होगा और एक्स प्लैस्टी का मॉड़ ग्रेटर इक्वल टू इसका अंसर क्या होगा और ज़िएल वैलू तक मॉड़ हमें से दिरू जिआ से बड़ा होता है ड्रेटर दन जीरो में क्या होगा इसमें बताया है कि 3x-40 नहीं होना चाहिए जीरों को छोड़के आप कुछ भी कर सकते हैं यानि एक्स जो होगा मेरे बच्चे वह 4 by 3 नहीं होना चाहिए यानि आंसर इसका हो जाएगा all real value except 4 by 3 बहुत बच्ची इसको है वड़ी में क्या अंसर कर देते हैं इसका इक्वल्टू रहेगा तो आल रियल वैल्टू यहां नहीं है तो आल रियल वैल्टू एक्सेट 4 वाइट की मेरे बच्चे और 5 का अंसर हो जाएगा और बच्चों समझ में क्लियर है यहां तक क्लियर है एक यह पॉजिटीव वाला में थोड़ा सा करना है निगेटी वाले में अपको ट्रिक से याद रखना बैठके इसको रट रहे हैं आपको समझना होगा यह था मौट का 11 पॉइंट सीखते हैं बच्चों एक नोटपइंट लिखते हैं इसक्ता आपको समझते हैं बच्चों काफी का मौन का यह चीज है अंडरूट अंडरूट ए स्क्वाइर है यहां जान बच्चे करते किरते हैं बच्चे का स्कॉयर हम लोग लोग पढ़कर ना तो तो से टूप गया तो यह होना चाहिए अंडर not a होना चाहिए हम लोग में वोल की नहीं होना चाहिए मॉन द्यों द्यों ए था यहां पे समझेगे जैसे कि मैं बोल दूखी 2 stiza four और फूरह starts तू अब बहुत बच्चे को यह गलती होता है कि फोर का रूट बच्चे लिए देते हैं प्लस माइनस टू नहीं यह पॉजिटिव वैलू को रिप्रेजेंट करता है लेकिन अपने एक्स को सॉल्फ किया तो दो का भी स्क्वाइर करने पर फोर आएगा माइनस दो का भी स्क् फोर लिखा हुआ है सुमना को से फटी बाते हैं लेकिन बहुत मिश्टिक होता है अंडरूट फोर का मतलब हुआ पॉजिटिव स्क्वाइरूट को रिप्रेजेंट करता है तिसका वैलू सिफ्टू होगा माइनस टू नहीं हो जकता है रूट इजे नॉन निगेटिव से म कि आपका एक नॉन निगेटिव कॉँटिटी ए तो तू का एक स्क्वाइरूट फोर एक एक सब्सक्तबी घि कितना एंगह फोर का root 2 तो यहां 2 रहे या minus 2 रहे square करके root लेंगे तो output 2 ही आएगा तो मुझे नहीं पता था कि यहां पर 2 है कि minus 2 है यह 2 भी हो सकता है minus 2 भी हो सकता है चलिए positive बनाने के लिए मेरे बच्चे mod लिया जाता है यह एक non negative है तो यह भी non negative होगा तो under root A square mod A होता है इसमें किसी को doubt है तो पुलिए under root A square अब से आज के class के बार आप लोग कभी A नहीं लिखेंगे बच्चों under root A square को mod A लिखेंगे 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 इस पर कैसे सवाल बनता है उस पर आते हैं जहां समलिएगा अंडरूट A square mod जैसे कि 1-6 equal to under root x square minus 2x plus 1 x square minus 2x plus 1 है बात समझ में आ रहा है तो 1-x और इसको हम लोग लिख सकते हैं मेरे बच्चे x minus 1 का whole square अब बहुत बच्चों के यहां पर गल्ती क्या हो जाता है यहां पर लिख देते हैं बच्चे x minus 1 अभी क्या बता है 1-6 तो रहेगा और यह आएगा मॉड एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब अंडरूट ए स्क्वाइर अंडरूट ए स्क्वाइर मॉड आता है मॉड बाहर आता है एक यू नहीं होता है स्क्राइब दोनों लेना होगा लगाना पड़ता है लगाना पड़ता है कोई देखर बत्चों अब या से हम लों नोग बनाए हुए पहले विट माइनस साइं बहार आया है विट माइनस साइं कोई भी चीज जब माइनस साथ बहार आजा तो क्या होता है कोई भी चीज जब माइनस साथ बहार आजा तो मॉड के अंदर की चीज क्या होती है नेगेटिफ नेगेटिफ वोगा यासे आजागा x less than equal to 1 x less than equal to 1 आजागा रच्चो यह आपका अंसर होजागा x longs to minus infinity to minus infinity to 1 यह बाद समाच पाएके ने सारे कोच्चा